आज के इस वीडियो में मैं आपक दिखाऊंगी आलू की सबजी यह सबजी हम लोग लौक्टोन में बहुत बार खा चुके हैं और जब भी हमारे घर में कोई भी सबजी नहीं होती थी तो यह तो बननी बननी होती थी जैसी बनती थी फटक से खतम हुजाती थी काफी इसी है दोस्तों चलिए शिरू करते हैं सबसे पहले कडाई ले लिजिए उसमें दो से तीन बड़े चमश तेल डालीजिए जैसे तेल गरम हो जाए उसमें डाले ओर दाल और थोड़ा सा जीरा और यह दोनों जैसे स्प्लाटर कर रहे हूं उसी टाइम पर आप डालीजिए यहां 2-3 बड़े मिर्ची चोड़े-चोड़े टुक्रों में कट करके और इन्हें अच्छे से फ्राई करने के बार अब हम इसमें अड़ करेंगे आलू तो यहाँ पे जो आलू हम इस्तिमाल करें हैं उन्हें आपको लंबाई में और थूड़े से मोटे में काटना होगा और जैसी आप इस तरह के से कट करके डाल लेते हैं इसमें थूड़ा सा हल्दी आड़ करके अच्छे से मिक्स कर लिजे अब 5 मिंट के लिए इसे धकन लगा के कवर कर देंगे और 5 मिंट के बाद ये थूड़ा सा कुक हो जाएगा तो जैसी 5 मिंट खतम हो जाते हैं उसके बाद धकन निकाल के इसमें हम एड़ करेंगे सॉल्ट तो यहाँ पर मैं करीबन एक चमच सॉल्ट इस्तिमाल करें हूँ आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी सॉल्ट आड़ कर सकते हैं सॉल्ट डालने के बाद इससे अच्छे से मिक्स कर लिजे अब यहाँ पर हम कोई भी चिल्ली पाउडर नहीं डालेंगे क्योंकि अलड़ी हमने इसमें चिल्ली का इस्तिमाल किया है अब इसे 15 मिन्ट के लिए धकल लगा के कवर कर दीजे जैसी 15 मिन्ट हो जाएंगे तो आलू जो है अल्मोस्ट कोख हो जाएंगे आप एक बार चेक कर लिजे अगर आलू कोख नहीं होते हैं तो दो मिन्ट और आप धकल लगा के कवर कर सकते हैं तो यहां पर हमारी आलोजा बहुत ही perfectly अच्छे से cook हो चुके हैं, तो यहां पर धन्य से garnish कर लीजिए और अच्छे से mix कर लीजिए, अब आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ बड़ी मज़े से खा सकते हैं और पूरी के साथ भी खा सकते हैं, अगर आपको यह recipe अच्छे